हेलो, Gamma Function में अभी टाइप टू देखेंगे। तो टाइप टू के जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्वेश्चंस होते हैं लॉग के ऊपर बेस्ड होते हैं। तो Gamma Function में हम लोग अभी कर रहे हैं type two examples based on log के क्वेश्चंस हो गए। तो इसमें जो क्वेश्चंस हो गए वो इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं जिसमें लॉग प्रेजेंट है। और इसमें Gamma Function में क्या है, Gamma Function में अपने को लिमिट क्या चाहिए रहती है, जीरो टू इन्फिनिटी चाहिए रहती है। लेकिन ऐसे क्वेश्चन में जो लिमिट होती है वो जीरो टू वन गिवन होती है। तो इसमें दो प्रॉब्लम्स होते हैं। सबसे फर्स्ट होती है लिमिट। लिमिट इसमें जीरो टू वन गिवन होती है, जीरो टू वन। और नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है इस लॉग वाले क्वेश्चन में, यहाँ पे ई प्रेजेंट नहीं है, ई प्रेजेंट नहीं है। तो सेकंड प्रॉब्लम है ये ई is not present. तो ये दो प्रॉब्लम है इस क्वेश्चन में, लॉग वाले क्वेश्चन में, Gamma Function में। तो अभी इसमें करना क्या होता है, इसमें भी अपने को पुट करना होता है। तो हम लोग पुट करते हैं लॉग एक्स को ही पुट करते हैं, log x equal to minus t. तो हम लोग ऐसे ऐसे करते हैं, put put log x equal to minus t. ऐसा पुट करने के बाद फिर इसका एंटी लॉग लिख, लिखते हैं। एंटी लॉग क्या होता है, एंटी लॉग का मतलब होता है ई। तो ये बनेगा e raise to log x बनेगा एंटी लॉग लेने के बाद। दोनों साइड अपने को एंटी लॉग लेना है। फिर ये साइड भी e raise to minus t बनेगा। एंटी लॉग लेने के बाद ऐसे होता है, ये हम लोग ने यहाँ पे log x equal to minus t लिया, फिर एंटी लॉग लिया दोनों side, e raise to log x बना फिर, और ये साइड भी e raise to minus t बना। और अभी ये एंटी लॉग और ये लॉग, एंटी लॉग और लॉग दोनों को एक दूसरे को कैंसिल करते हैं। फिर इसमें से क्या बचा, फिर x raise to x ही बचा सिर्फ। एंटी लॉग और लॉग एक दूसरे को कैंसिल करते हैं, सिर्फ इसमें से बचा x, और इसमें से क्या बचा, e raise to minus t, e raise to minus t बचा। अभी इसके बाद इसका डेरिवेटिव लेना होता है। इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, इसका डेरिवेटिव आता है डी एक्स, इसका डेरिवेटिव आएगा डी एक्स, इसका डेरिवेटिव है x का डेरिवेटिव डी एक्स, और e raise to x, e raise to x का derivative e raise to x ही आएगा, तो इसका डेरिवेटिव आएगा e raise to minus t आएगा। लेकिन इस माइनस टी का डेरिवेटिव, इस माइनस टी का डेरिवेटिव माइनस वन आता है, तो ये माइनस वन भी इसमें आएगा, तो ये आएगा माइनस वन, तो माइनस आएगा और यहाँ पे आएगा ये डी टी। तो इसमें ऐसा होता है, तो d x minus e raise to minus t d t. अभी इसके बाद इसमें लिमिट्स कैसे चेंज होती है वो देखना है अभी अपने को। अभी हम लोग ने एक्स में थे, अभी हम लोग फिर हम लोग ने टी में चेंज किया, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कैसे होगा वो देखना है। सबसे फर्स्ट अपना बॉक्स बनाएंगे। लिमिट क्या थी अपनी यहाँ पे, एक्स वाली थी, x वाली थी, फिर हम लोग ने इसको चेंज किया t वाले लिमिट में, इसको चेंज किया, फिर इसको चेंज किया t वाले लिमिट में। X में लिमिट क्या थी इसकी, x में लिमिट थी 0 से लेके 1 तक। इस क्वेश्चन में 0 से 1 तक लिमिट होती है, तो ये आएगी 0 से लेके 1 तक लिमिट। अभी t में क्या लिमिट होगी वो अपने को देखना है। तो x है 0, x की जगह पे 0 पुट करना है। X की जगह पे अभी हम लोग 0 पुट करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग x की जगह पे 0 पुट करेंगे तो क्या बनेगा, तो उसको यहाँ पे लिखते हैं, तो वो बनेगा log 0 equal to minus t बनेगा, log 0 equal to minus t। अभी log 0 क्या होता है, log 0 होता है minus infinite, log 0 minus infinite होता है और ये माइनस टी, तो ये माइनस माइनस कैंसिल होगा, तो t की वैल्यू क्या आई, इनफाइनाइट मिली। तो यहाँ पे मिलेगा अपने को इनफाइनाइट। फिर उसके बाद x की जगह पे 1 पुट करना है, तो यह है अपना x, log x की जगह पे 1 पुट करना है, तो उसको पुट करेंगे तो यहाँ पे अभी यहाँ पे करते हैं, तो यहाँ पे लिखता हूँ when x equal to 0, when x equal to 0, x equal to 0 के लिए ये सॉल्व किया। अभी हम लोग सॉल्व करेंगे when x equal to 1, x equal to 1 के लिए सॉल्व करेंगे। x equal to 1 है तो x की जगह पे 1 पुट करना है, तो यहाँ पे आएगा log 1, log 1 equal to minus t, log 1 equal to minus t। और log 1 की जो वैल्यू होती है, log 1 की वैल्यू होती है 0 इक्वल टू, और ये माइनस नीचे आएगा तो 0 के साथ तो वो नल हो जाता है, फिर ये बनेगा t equal to 0, तो ये बनेगा t equal to 0, t equal to 0 बनेगा। अभी अपने को लिमिट्स क्या मिली है, 0 टू 1 अपनी लिमिट थी, t में चेंज करने के बाद अपने को लिमिट मिली इन्फिनिटी से 0, लेकिन Gamma Function में लिमिट क्या चाहिए रहती है अपने को, 0 टू इन्फिनिटी चाहिए रहती है। तो इन्फिनिटी टू 0 को 0 से इन्फिनिटी चेंज करने के लिए इंटीग्रेशन में एक बेसिक सा इंटीग्रेशन का होता है लिमिट्स चेंज करने के लिए। सपोज करते हैं लिमिट से अपनी b से लेके a तक, b से लेके a तक की लिमिट है और इसको अपने को लिमिट को चेंज करना है। चेंज करना है मतलब लिमिट को उल्टा करना है, लिमिट को उल्टा करना है मतलब यहाँ पे b to a है तो अपने को लिमिट को करना है a to b। ऐसा कर सकते हैं हम लोग। सिर्फ ये करने के बाद यहाँ पे इंटीग्रेशन के बाहर एक माइनस साइन आएगा, तो ऐसा करना है अपने को। यहाँ पे भी, यहाँ पे लिमिट क्या है अभी, यहाँ पे लिमिट है अपनी इन्फिनिटी से ज़ीरो, इन्फिनिटी से ज़ीरो लिमिट है, लेकिन Gamma Function में अपने को ज़ीरो टू इन्फिनिटी चाहिए, तो वो लानी है अपने को, वो हम लोग ला सकते हैं, ज़ीरो टू इन्फिनिटी लिख सकते हैं, ज़ीरो टू इन्फिनिटी, लेकिन उसके साथ एक माइनस साइन लिखना पड़ेगा। बस ये इतना बेसिक्स है अपना इस टाइप टू लॉग वाले एग्जाम्पल्स के लिए। उसके बाद अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट करेंगे और अभी इसको इरेज करते हैं। तो इसमें अपने को याद क्या रखना है, लॉग वाला सम दिखा तो अपने को सबसे फर्स्ट प्रॉब्लम है लिमिट है जीरो टू वन, वो नहीं चाहिए। फिर उसमें ई प्रेजेंट नहीं है, ई प्रेजेंट नहीं है तो हम लोग इसके लिए log x equal to minus t put करते हैं, फिर ऐसा डेरिवेटिव निकालते हैं, फिर लिमिट के लिए ये, फिर अपना सोल्यूशन निकलता है। तो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन नंबर वन को स्टार्ट करना, इसको इरेज करते हैं। अभी स्टार्ट करेंगे question number one, log base ये एग्जाम्पल्स है type number two gamma function में। तो ये अपना क्वेश्चन है, इसमें अपने को सबसे फर्स्ट पुट क्या करना है वो जस्ट अभी हम लोग ने देखा। तो स्टार्ट करेंगे, पुट करेंगे log x equal to t से, पुट करेंगे log x equal to minus t, log x equal to minus t put किया। फिर उसके बाद अपने को एंटी लॉग लेना है, एंटी लॉग लेना है मतलब क्या, ई लेना है बोथ साइड पे। तो इसमें क्या होगा फिर e raise to log x बनेगा, ये e raise to log x, और ये साइड बनेगा e raise to minus t, e raise to minus t. अभी ये ई मतलब एंटी लॉग और ये लॉग, एंटी लॉग और लॉग कैंसिल होता है, तो यहाँ से बचा क्या, यहाँ से बचा सिर्फ x बचा है और यहाँ से बचा है e raise to minus t. इसके बाद इसके बाद अपने को क्या करना है, डेरिवेटिव लेना होता है। डेरिवेटिव ले गए तो क्या बनेगा, ये x का डेरिवेटिव बनेगा डी एक्स बनेगा, और e raise to minus t का डेरिवेटिव बनेगा e raise to minus t, और इस माइनस टी का डेरिवेटिव बनेगा माइनस वन बनेगा, तो ये आएगा माइनस साइन, माइनस साइन और यहाँ पे आएगा डी टी। इसके बाद अपने को लिमिट्स लिखना है, डेरिवेटिव लेने के बाद हम लोग लिमिट्स लिखते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे लिमिट्स। लिमिट्स में इसमें अपनी कौन सी कौन सी लिमिट्स है, फर्स्ट वेरिएबल क्या है, डी के बाजू में, डी के बाजू में x प्रेजेंट है, तो फर्स्ट वेरिएबल आएगा यहाँ पे x। फिर सेकंड वेरिएबल क्या है, सेकंड वेरिएबल हम लोग t में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो इसीलिए आएगा यहाँ पे t आएगा। अभी x की वैल्यूज कितनी है, x की लिमिट्स कितनी है, जीरो से लेके वन तक, तो यहाँ पे लिखेंगे जीरो से लेके वन तक। और इसमें t में t में होने के बाद क्या वैल्यूज होगी, हम लोग इस x इक्वल टू ज़ीरो को इसकी जगह पे पुट करेंगे, x इक्वल टू ज़ीरो को इसकी जगह पे पुट करेंगे x इक्वल टू ज़ीरो। तो log ज़ीरो क्या होता है, log ज़ीरो होता है माइनस इन्फिनिटी, तो माइनस साइन और माइनस साइन क्या कैंसिल होगा और t इक्वल टू आएगा यहाँ पे इन्फिनिटी आएगा।
t equal to आएगा इन्फिनिटी। फिर उसके बाद x की जगह पे वन पुट करना है, यहाँ पे x की जगह पे वन पुट करना है, log वन होता है ज़ीरो, तो ये माइनस साइन यहाँ पे नीचे आएगा तो माइनस साइन कैंसिल हो जाएगा, तो ये बनेगा इन्फिनिटी से लेके ज़ीरो तक। तो ये है अपने लिमिट्स। अभी अपने को लिखना है, अभी हम लोग इसको आगे सॉल्व करेंगे, तो आगे अभी डायरेक्ट इंटीग्रेशन से सॉल्व करते हैं। अभी ये जो कंप्लीट क्वेश्चन था वो x में अवेलेबल है, x में था, अभी हम लोग इसमें हम लोग ने t में उसको कन्वर्ट किया, तो जो t में कन्वर्ट किया अभी उसको लिखते हैं। सबसे फर्स्ट आएगा इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन t में कन्वर्ट किया, फिर इंटीग्रेशन के लिमिट्स क्या आएगी, इन्फिनिटी से लेके जीरो तक t में कन्वर्ट करने के बाद। तो यहाँ पे लिखेंगे इन्फिनिटी, यहाँ पे लिखेंगे इन्फिनिटी से जीरो तक। उसके बाद क्या है, x log x है, x log x है, तो x क्या है, x है अपना e raise to minus t, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे x है अपना e raise to minus t, तो उसको लिखेंगे e raise to minus t, e raise to minus t। फिर उसके बाद है log x, log x क्या है, log x हम लोग ने अज्यूम किया माइनस टी, तो यहाँ पे आएगा माइनस टी, माइनस टी आएगा। फिर उसके बाद x, x log x हुआ और ये रेज टू फोर है तो ये फोर भी आएगा, तो ये फोर भी आएगा। उसके बाद, उसके बाद है dx, dx क्या अपना minus e raise to minus t d t, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे। तो ये वाला क्या है, minus e raise to minus t, minus e raise to minus t और यहाँ पे आएगा डी टी। तो अभी इसको फर्दर सॉल्व करना है, फर्दर सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे अभी वो देखते हैं, इसको सॉल्व कैसे करना है। सबसे फर्स्ट हम लोग यहाँ पे इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, तो ये क्या है, तो यहाँ पे लिखते हैं इंटीग्रेशन आएगा। यहाँ पे इंटीग्रेशन में यहाँ पे इन्फिनिटी टू ज़ीरो है, उसको ही अभी हम लोग कंटिन्यू करेंगे, फिर बाद में उसको चेंज करेंगे। इन्फिनिटी टू ज़ीरो है, फिर e raise to minus t power four है, तो फोर माइनस फोर टी आएगा, e raise to minus four t आएगा, e raise to minus four t. फिर उसके बाद minus t raise to four, minus one raise to four कितना होता है, minus one raise to four minus one ही होता है, minus one raise to four one होता है। तो इसको यहाँ पे समझते हैं, ये minus one raise to four है, इसका मतलब क्या हुआ, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, माइनस वन का स्क्वायर और उसका स्क्वायर। माइनस वन का स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन का स्क्वायर होता है वन, वन का स्क्वायर होता है वन। तो ये minus one raise to four का आंसर कितना आएगा, वन आएगा। तो वैसे ही यहाँ पे minus t raise to four है, उसका आंसर क्या आएगा, वन। तो ये टी रेस टू फोर ही इसका आंसर आएगा। तो इस आंसर को हम लोग यहाँ पे लिखते हैं टी रेस टू फोर आया, टी रेस टू फोर। उसके बाद ये minus e raise to minus t है, तो इसको लिखेंगे minus e raise to minus t, e raise to minus t. फिर उसके बाद है डी टी। तो अभी इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो अभी अपने को ये जो लिमिट है इस लिमिट को चेंज करना है, रिवर्स करना है। क्यों रिवर्स करना है? क्योंकि Gamma Function में अपने को जीरो टू इन्फिनिटी चाहिए रहता है और यहाँ पे इन्फिनिटी टू जीरो है। तो इसको रिवर्स करने के लिए क्या करना पड़ता है, सबसे फर्स्ट रिवर्स करेंगे जीरो टू इन्फिनिटी, फिर एक माइनस साइन डालेंगे, तो ये लिमिट रिवर्स हो चुका है। और अभी e raise to minus four t है और यहाँ पे e raise to minus t है, minus four t minus t, minus four minus one minus five t होता है। तो इसको लिखेंगे e raise to minus five t, e raise to minus five t, और इसका जो माइनस साइन है उसको हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाता है। फिर उसके बाद इधर क्या बचा है, टी रेस टू फोर बचा है, तो यहाँ पे लिखेंगे टी रेस टू फोर और यहाँ पे बचा है डी टी। तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया और तो इसको हम लोग कैंसिल कर सकते हैं, माइनस माइनस प्लस। तो अभी Gamma Function के इक्वल हुआ है क्या, यहाँ पे एक पार्टीशन ड्रॉ करते हैं। तो Gamma Function अभी हम लोग अप्लाई कर सकते हैं क्या, चेक करते हैं। ई की पावर में अपने को चेक करना होता है, इस टी का पावर तो वन है लेकिन कोएफिशिएंट वन है क्या, कोएफिशिएंट वन नहीं है। इसका मतलब ये वाला गामा वाला फंक्शन वाला प्रॉपर्टी डेफिनेशन हम लोग यूज नहीं कर सकते अभी। तो फिर क्या करेंगे अभी, फिर से हम लोग पुट करेंगे। तो ऐसा सिचुएशन आने के बाद फिर से हम लोग पुट करेंगे। यहाँ पे पुट क्या करेंगे, फाइव टी पुट करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे अभी पुट पुट फाइव टी, जो प्रॉब्लम दे रहा है अपने को five t equal to m put करेंगे, फाइव टी इक्वल टू एम। तो ये फाइव अभी नीचे डिनोमिनेटर में जाएगा, तो अभी t equal to m upon five आएगा, t equal to m upon five. तो पावर वन लानी थी तो वन आ गया, कोएफिशिएंट भी वन चाहिए तो वो भी आ गया। तो अभी इसके बाद हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके बाद हम लोग डेरिवेटिव लेंगे। इसका डेरिवेटिव लेने के बाद तो ये क्या बनेगा, dt बनेगा।
और ये वन अपॉन फाइव तो कांस्टेंट है, और m का डेरिवेटिव बनेगा डी एम। उसके बाद अपने को लिमिट्स चेक करनी होती है, तो लिमिट्स यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। लिमिट्स डेरिवेटिव लेने के बाद अपना भी फंक्शन क्या है, वेरिएबल क्या है, d के बाजू में t है, तो वेरिएबल है t, और हम लोग चेंज किसमें कर रहे हैं, हम लोग m में चेंज कर रहे हैं, तो नीचे आएगा m। उसके बाद t का लिमिट क्या है, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। फिर उसके बाद m को भी चेक करना है, तो t का लिमिट है जीरो, तो यहाँ पे पुट करेंगे जीरो इंटू फाइव जीरो होता है, तो m भी बनेगा जीरो। फिर t का लिमिट है इन्फिनिटी, तो इस t की जगह पे इन्फिनिटी पुट करेंगे, इन्फिनिटी इंटू फाइव इन्फिनिटी होता है, तो m भी बना इन्फिनिटी बना, m भी बना इन्फिनिटी। अभी इसके बाद, इसके बाद अपने को जो अपने ये t में है उसको अभी m में चेंज करना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे फर्स्ट इंटीग्रेशन लिखेंगे। लिमिट्स क्या है यहाँ पे, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, तो उसको लिखेंगे जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। ये माइनस माइनस तो प्लस हो जाता है, तो इसका कोई इश्यू नहीं है। तो e raise to, e raise to minus, अभी यहाँ पे फाइव टी है, फाइव टी को हम लोगों ने क्या लिखा था, m लिखा था, तो ये माइनस तो एज इट इज आएगा, फाइव टी की जगह पे m लिखना है, तो m आया यहाँ पे m। फिर उसके बाद t रेस टू फोर है, तो t क्या है अपना, m अपॉन फाइव है t, t raise to four है, सबसे फर्स्ट t लिखना अपने को, m अपॉन फाइव है t, तो यहाँ पे लिखेंगे m upon five, m upon five, लेकिन ये इतना ही नहीं है, t रेस टू फोर है, तो यहाँ पे रेस टू फोर भी आएगा। फिर उसके बाद है डी टी, डी टी क्या है, one upon five D M, तो उसको लिखेंगे वन अपॉन फाइव और यहाँ पे आएगा डी एम। तो अभी इसको आगे सॉल्व करते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसको अभी नेक्स्ट। सबसे फर्स्ट यहाँ पे इंटीग्रेशन लिखेंगे जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। फिर उसके बाद इंटीग्रेशन लिखा, उसके पहले अपने को कांस्टेंट को भी बाहर निकालना है, तो कांस्टेंट को यहाँ से बाहर निकालेंगे। यहाँ पे कांस्टेंट क्या है, वन अपॉन फाइव कांस्टेंट है, और यहाँ पे one upon five raise to four constant है, तो उसको लिखेंगे यहाँ पे one upon five raise to four constant है, यहाँ पे one upon five raise to four, bracket के बाद रेस टू फोर भी बाहर आता है, तो one upon five raise to four, और यहाँ पे वन रे one upon five raise to one, तो यहाँ पे आएगा one upon five raise to one. ये जो है ये कांस्टेंट बाहर निकले, फिर अंदर क्या बचा अभी, e raise to minus m बचा है, e raise to minus m और एम रेस टू फोर बचा है, एम रेस टू फोर, और यहाँ पे बचा है ये डी एम। तो अभी हम लोग यहाँ पे गामा का जो डेफिनेशन है वो अप्लाई कर सकते हैं क्या, हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि e की पावर में m का जो पावर है वो वन है और कोएफिशिएंट भी वन है, तो यहाँ पे ये अप्लाई कर सकते हैं गामा पावर प्लस वन। तो इसका जो आंसर आएगा वो आंसर लिखेंगे अभी। अभी यहाँ पे one upon five raise to four है और फाइव रेस टू वन है, तो हमेशा जो ये होता है वो ऐड होता है, फोर प्लस वन फाइव होगा, तो ये बनेगा one upon five raise to five बनेगा, ये one upon five raise to five. उसके बाद गामा यहाँ पे अप्लाई होगा पावर प्लस वन, यहाँ पे पावर कितनी है, फोर पावर है, four plus one, four plus one. तो इसका जो आंसर क्या आता है, गामा फोर प्लस वन, तो ये बनेगा gamma five, gamma five upon five raise to five, gamma five upon five raise to five. तो गामा फाइव का आंसर क्या होता है, गामा एन का जो फॉर्मूला होता है वो एन माइनस वन फैक्टोरियल होता है, तो यहाँ पे फाइव माइनस वन फैक्टोरियल बनेगा, तो ये बनेगा five minus one factorial upon five raise to five. तो ये बनेगा four factorial upon five raise to five. तो ये है इसका final answer, four factorial upon five raise to five. अभी फोर फैक्टोरियल कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, तो उसको हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं twenty four upon five raise to five. तो ये है अपना final answer question number one का। तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस गामा और बीटा की प्लेलिस्ट की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में गिवन है, उस प्लेलिस्ट को अपने कॉलेज के ग्रुप में शेयर करना ताकि बाकी लोगों तक भी ये प्लेलिस्ट पहुंचे। और अभी सॉल्व करते हैं next question. Thank you so much.